हेलो बच्चों, कैसे हो? बेटा अपन पढ़ रहे थे अनुकूलन पढ़ रहे थे और अपन पादपों के अनुकूलन पढ़ रहे थे। मतलब पादपों जो जैसे जल में पाए जाते हैं, जलीय जो पादप होते हैं उनकी विशेषताएं क्या क्या होती है, जो मरुस्थल में पाए जाते हैं उन पादपों की विशेषताएं क्या क्या होती हैं, तो यही इसी को अपन अनुकूलन बोलते हैं। तो आज अपन पढ़ेंगे मरुस मरुद्भिद या मरुस्थल में पाए जाने वाले पौधे, ठीक है। तो मरुद्भिद का मतलब ये क्या होते हैं, शुष्क आवास तत्व अथवा जला जल अभाव वाले में वाले स्थानों पर पाए जाने वाले पौधे होते हैं, ठीक है। मतलब जहाँ पे सूखी मिट्टी होती है, पानी बहुत ज़्यादा कम होता है, ऐसी जगहों पे पाए जाते हैं कौन, मरुद्भिद पादप, ठीक है। इनको शुष्को शुष्कोद्भिद मतलब शुष्क क्या होता है, शुष्क अपन किसको बोलते हैं, मतलब सूखा, मतलब सूखे स्थान पे पाए जाते हैं जहाँ पे पानी बहुत कम होता है, ठीक है। उदाहरण के लिए नागफनी, थोर और कैक्टस। कैक्टस का जो पौधा होता है देखा होगा आपने, या नागफनी देखी होगी, ये हमेशा मरुस्थलीय जो है मिट्टी में पाए जाते हैं, मतलब जहाँ पे पानी बहुत कम होता है। अब इनकी विशेषताएं देखो क्या क्या होती हैं। मरुद्भिद पादप जो होते हैं जलाभाव वाले स्थानों पर पाए जाते हैं, मतलब पानी की बहुत कमी होती है, अतः जल का अवशोषण करने के लिए इनकी जड़ें सुविकसित व भूमि के भूमि में बहुत गहराई तक जाती हैं। मतलब इन जल का अवशोषण करने के लिए ये इन पौधों की जड़ें बहुत ज़्यादा गहराई में चली जाती हैं, ये आपको याद रखना है, ठीक है। जड़ों में जल के अवशोषण के लिए मूल रोम, मतलब छोटे छोटे रोम जैसी संरचनाएं पाई जाती हैं, छोटे छोटे बाल जैसी संरचनाएं पाई जाती हैं, ठीक है। वो क्या करती हैं, पानी का अवशोषण करती हैं, ठीक है। फिर है जड़ की सुरक्षा के लिए मूल गोप यानी रूट केप पाई जाती है, मतलब जड़ की सुरक्षा के लिए एक ऐसी संरचना पाई जाती है जिसको अपन क्या कहते हैं, मूल गोप या रूट केप, ठीक है। फिर है मरुद्भिद पादपों का तना काष्ठीय होता है तथा तने पर बहुकोशी के रोम पाए जाते हैं। कुछ पादप जैसे आग के तने पर मोम तथा सिलिका का आवरण पाया जाता है, ठीक है। तो इन इन पादपों का तना क्या होता है, काष्ठीय, मतलब बहुत ज़्यादा मतलब लकड़ी होती है इनके अंदर, ठीक है, काष्ठीय होता है। इसको और समझा दूंगा मैं, काष्ठ का काष्ठीय का मतलब क्या होता है कल इसको और बता दूंगा मैं आपको, है ना। और इसके बाद में इसके तने पर क्या पाए जाते हैं, रोम पाए जाते हैं। कुछ पाद, पादप जैसे आक होता है ना, उसके उसके तने पर क्या होते हैं, मोम और सिलिका की परत पाई जाती है, ठीक है। कुछ मरुद्भिद पादपों में तना हरा होता है जो जल संग्रह तथा प्रकाश संश्लेषण का कार्य करता है। मतलब हरा तना होगा ना, वो क्या करेगा, प्रकाश संश्लेषण का कार्य करेगा, ठीक है। और आ, क्या करेगा, जल संग्रहण का कार्य भी करता है। जैसे गंवार पाठा जो होता है, एलोवेरा देखा होगा आपने, एलोवेरा का तना क्या होता है कि हरा होता है, तो वो क्या करता है, प्रकाश संश्लेषण का कार्य करता है। मरुद्भिद पादपों में पत्तियों की सतह पर जल की हानि को रोकने के लिए ग्रीष्म ऋतु में पत्तियां झड़ जाती हैं। मतलब इनमें क्या होता है कि पत्तियां झड़ जाती हैं, या कुछ पादपों में क्या होता है, जैसे नागफनी की पत्तियों पे कांटे आ जाते हैं, जिससे क्या होता है कि पानी की हानि कम होती है। अगर पानी ज़्यादा लॉस होगा तो बेटा पानी वैसे ही मरुस्थल में कम होता है, तो इसको रोकने के लिए क्या होता है कि पत्तियां झड़ जाती हैं पादपों की, या फिर कुछ पत्तियों के पा, पादपों की पत्तियां जो हैं क्या हो जाती हैं, मतलब उन पर कांटे आ जाते हैं, ठीक है, ये आप याद रखोगे।
कुछ शुष्क आवास में के पादपों में पत्ती की सतह पर वाष्पोत्सर्जन को कम करने के लिए मोम की सतह पाई जाती है तथा रंध्र जो है, पत्ती पे क्या पाए जाते हैं, छोटे छोटे छिद्र होते हैं, उनको रंध्र बोलते हैं। और इन पादपों में क्या होता है कि रंध्र नीचे की तरफ पाए जाते हैं, पत्ती की सतह के नीचे की तरफ पाए जाते हैं, जहाँ मतलब प्रकाश कम पहुँचता है, ठीक है। और ऊपर की तरफ क्या पाए जाते हैं, मोम की परत पाई जाती है, जिससे पानी ज़्यादा वाष्पोत्सर्जन ना हो। वाष्पोत्सर्जन जानते हो, मतलब प्रकाश की उपस्थिति में पानी का जो है पत्तियों से बाहर निकलना वाष्पोत्सर्जन होता है, उसको कम करने के लिए जो है मोम की परत पाई जाती है और रंध्र जो है नीचे की तरफ पाए जाते हैं पत्ती की सतह के, ठीक है। और फिर इसमें दे रखा है इनको गर्ती रंध्र बोलते हैं, मतलब नीचे की तरफ पाए जाते हैं, इनको गर्ती रंध्र बोलते हैं। किताब में आप देखोगे, बुक में आप देखोगे, ठीक है। मरुद्भिद पादपों के फलों व बीजों के चारों ओर कठोर आवरण पाया जाता है, ठीक है। मरुद्भिद पादपों में परासरण सांद्रता अधिक होती है। परासरण आपको पढ़ाया हुआ है मेरा, ठीक है। तो मतलब जड़ें जो हैं वो क्या करती हैं, परासरण करती हैं, तो वो सांद्रता क्या होती है इनमें अधिक होती है। लवणोद्भिद मतलब जो लवण युक्त मृदाओं में पाए जाते हैं उनको लवणोद्भिद कहते हैं, मतलब खारी मिट्टी में पाए जाते हैं, ठीक है। क्योंकि ये मृदा में क्या होते हैं, सोडियम क्लोराइड और सोडियम सल्फेट जैसे क्या होते हैं, लवण प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं, जिसकी वजह से ये क्या होती है, लवणीय मृदा होती है। और इन वनस्पति को अपन मैंग्रोव वनस्पति भी कहते हैं। क्या कहते हैं, मैंग्रोव वनस्पति, ठीक है। अगर पुरानी वाली बुक है किसी के पास तो एज it is आपको मिल जाएगा, और नई वाली बुक का भी मैं आपको पढ़ा दूंगा, ठीक है ना। नई वाली बुक के भी मैं आपको चैप्टर दोबारा से रिवाइज करवाऊंगा। बेटा देखो, कई बच्चों की ये दिक्कत है कि सर तो जो है क्या कर रहे हैं, पुरानी वाली बुक में से पढ़ा रहे हैं, पुरानी कुछ नहीं है, आपको सारा सिलेबस मिलेगा, ठीक है। मतलब जो पुरानी वाली बुक है और नई वाली बुक में उसमें क्या किया है कि चैप्टर थोड़ा बहुत इधर उधर कर दिया, बाकी और सिलेबस सेम है आपका। पुरानी वाली बुक में मिल जाएगा, लेकिन आपको ख़रीदनी जो जित, जितने भी बच्चों ने खरीदी है नई वाली बुक खरीदनी है आपको, क्योंकि इस पुरानी वाली बुक मैं अभी पढ़ा रहा हूँ क्योंकि मेरे पास अभी तो अवेलेबल खैर पुरानी वाली बुक है, और नई वाली बुक के मैं आपको चैप्टर ज़रूर पढ़ाऊँगा। जैसे मैंने पाँचवा छठा चैप्टर जो है नई वाली बुक के पढ़ाए आपको, ठीक है। उसके अलावा नौवां दसवां चैप्टर नई वाली बुक के पढ़ाए आपको। मैंने केवल केमिस्ट्री के चैप्टर जो हैं चार स्टार्टिंग वाले वो पुरानी वाली बुक में से पढ़ाए, तो मैं आपको दोबारा पढ़ाऊँगा रिवीजन में, ठीक है। तो टेंशन नहीं लेनी है कोई भी नाइन्थ वाले बच्चे, मैं आपको अभी नोट्स नहीं भेज पा रहा हूँ क्योंकि मैं इतना टाइम नहीं दे पाता हूँ, नोट्स नहीं भेज पा रहा हूँ। आपको नोट्स नहीं करने, जितना आपको समझ में आ रहा है, जैसे मैंने इसके करवाए ना बोर्ड पे, तो बोर्ड से जितना समझा रहा हूँ वो आपको करने हैं, ठीक है। बोर्ड से जितना करवा रहा हूँ वो आपको करने हैं, ओके। और बाकी क्वेश्चन मैं भेजूँगा रजिस्टर में, प्रॉपर तरीके से क्वेश्चन आपको करने हैं, ढूंढ ढूंढ के खुद ढूंढोगे क्वेश्चन, ठीक है। फिर देखो, क्योंकि मैं अभी जो ऑनलाइन क्लासेस है उसमें इतना नहीं हो पाएगा, मैं आपको क्लास में तो क्या करता है, जैसे क्वेश्चन होता उसका टिक लगवाता, मैं आपको एक एक क्वेश्चन टिक लगवाता, लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है कि मैं आपको नहीं लगवा पाऊँगा, टिक नहीं लगवा पाऊँगा ना आपको मैं क्वेश्चन एक एक क्वेश्चन का आंसर भेज पाऊँगा, इतना नहीं हो पाएगा, ठीक है।
तो जितना आपसे हो पाता है उतना करो, ठीक है। और करना ही है बेटा, जितना नहीं करना ही है, क्वेश्चन तो करने ही है, ठीक है। और बाकी नोट्स जो मैं बोलता हूँ वैसे करते जाओ, जैसे मैंने बोर्ड पे करवाए इस चैप्टर के सारे, तो वो आपको करनी है, ठीक है। मैं कभी भी कॉपी मंगवा सकता हूँ आपसे, तो ये याद रखना है। और ज़्यादा टेंशन नहीं लेनी है, सारा वापस दोबारा से रिवीजन होगा तो एक एक चैप्टर को वापस लेंगे अपन, ठीक है, प्रॉपर तरीके से और करेंगे। जिस बच्चे को अगर ऐसा लग रहा है कि मैं तो बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो रहा हूँ सर, पता नहीं क्या चल रहा है, तो बेटा ये कंडीशन ही ऐसी है, सिचुएशन ही ऐसी है, आप समझ रहे हो, थोड़ा बहुत आपको भी समझना चाहिए, ठीक है। और बाकी कोशिश कर रहा हूँ मैं, ठीक है, और जो जिस तरीके से चल रहा है बाकी और कोशिश करूँगा मैं और अच्छे से करने की। और केमिस्ट्री वापस पढ़ेंगे अपन, और ये बाकी चैप्टर अपन रिवीजन में देखेंगे, पहले केमिस्ट्री वापस पढ़ेंगे, ठीक है। अब देखो इसमें लवणोद्भिद मैंग्रोव वनस्पति कहते हैं, इनकी अनुकूलन क्या होते हैं, इनकी विशेषताएं क्या होती हैं, तो ये देखो क्या होता है, इन पादपों की जड़ें कम गहराई तक जाने वाले होती हैं, इसलिए इन पादपों में स्तंभ मूल पाए जाते हैं, ठीक है, स्तंभ मूल पाए जाते हैं, ठीक है। अब देखो ये जितने भी अनुकूलन हैं ये आप एक बार खुद पढ़ना, ठीक है। और बाकी इजी है बेटा, कुछ भी नहीं है, बहुत इजी है। जंतुओं के अनुकूलन अपन पहले पढ़ चुके हैं, जलचर नभचर, ठीक है, ये सारे अपन पहले पढ़ चुके हैं। एक बार और पढ़ लेना, किसी को दिक्कत आती है तो मेरे से पूछना, और अगली क्लास में और पढ़ाऊंगा मैं थोड़ा बहुत, फिर इस चैप्टर को कंप्लीट करेंगे, अगला चैप्टर अपन स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो मिलते हैं अगली क्लास में बेटा, टेक केयर, बाय बाय।